आज हम बनाएंगे चिकन करी जो बहुत ही एजी रेसप के साथ आपको बताऊंगी और बिल्कुल मसालेदार होगी तो आए शुरू करते हैं फ्रेंट्स मैंने यहां एक केजी चिकन दिया है और उसमें एक कटोरी देही डाला है देही से हम इसे मैन निट करेंगे इसके लिए कुछ मसाले डाले है जैसे की रेट चिली पाउडर नमक टू टेस्ट और थोड़ी सी कस्तोरी में थी प्रेंट्स अगर आप चाहें तो इसमें धनिया और पदीलना ड्राई जो हता है न वो भी डाल सकते हो और थोड़ी सी अजवाईं सबी चीज़यों को टाल कर जो भी आपके पास जीत ससे मिक्स करें और इसे मैनिट होने के लिए आधे गंटे के लिए रख दें तो तांकि जो मसाली है इसके अंदर तक चले जाएं टीस्ट इसका अंदर तक आजाएं तांकि ये अंदर से टेस्ट लेस्ट ना रहे हैं तो इसे मैनिट आधे गंटे के लिए रख दें और दूसरी तरफ फ्रें तब ही आप इसमें मसाले डाले और फ्रेंट्स एक बात और है कि जब आप सर्सो का तेल गर्म कर लें तो उसे थोड़ा सा ठंडा होने दी उसके बाद उसमें मसाले डाले इसके लिए मैंने दालजीनी और जीरा और लॉंग लिये हैं चार पांच और बड़ी एलाइची चोट अब हैं आप मसाले होते है लियो आप इसमें दील में टाल सकते हुग उसके और गठ्वीने दाले लूड़ को रचे से प्याँ नेकर लूड़ को अच्छे से बुने जाएंगे तभी हमारी ग्रेवी का कलर रहना ब्राउंसा वो फिर आएगा ये दीकें इस तरह से प्याँ अच्छे से रैट करने और इसके बाद हम इसमें मसाली अट करेंगा आप चिकन में जो भी पानी डालेना वो पानी गर्म होना चाहिए। जिस तरह से मैं और तक साइड में पानी गर्म कर रहीं है। और साथ में हम इसके डालेंगे। नमक थोड़ा से कम डालेंगे क्योंकि हमने मैननीमें डाला हुआ है। और सार में धनिया मसाला हमने अब यह इसमें चिकन मसाला नहीं आड़ करना और थोड़ी से हल्दी और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे भूनेंगे फ्रेंड्स तेल की मातर मेंने बहुत कम रखी है लसन अदरग बारी करकर डालाए आप चाहिए तो इसमें पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो इसका पेस्ट भी बना सकते हो और अगर रेडिमेंट की इच्छा हो तो आप वो लसन और अदरग का पेस्ट भी एक एकचा मच इसमें डाल सकते हो बहुत ही बढ़िया खुशुब हो आती है और फ्रेंट्स मैंने इसमें जीरा डालना है तो मैंने जीरे का अच्छे से तवे पर भूल लिया है और इसका पाउडर बनाऊंगी और इसे ग्रेवी में डालेंगे एंड में तो आप इसमें घर में ही इससे बनाकर आप इसमें डाल सकते हो अगर आप मार्गेट बाला जीरा पाउडर डालना चाहते हो तो आप वो भी डाल सकते हो इससे आपकी ग्रेवी का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा और साथ में मैंने चार टमाट लिये उसके प्योरी बनाईया और वो डाली है अगर फ्रेंड्स आप प्यास बारीक नहीं काटना चाहते हैं जा टमाटर इस तरह से मिक्सी ग्राइंड नहीं है तो सबी चीजों को आप इसमें मोटा मोटा डाले और उसे अच्छे से बूने जैसे मैंने किया है और उसके बाद आप कोकर की एक सीटी लगवा दो और उस मसाले को अच्छे से मियाश कर दो तो आपका बिल्कुल बहुत ही बड़िया मसाला रैडी हो जाएगा जैसे मिक्सी ग्राइंडर में योज करते है काली मिर्च डाली है तो टेस्ट के लिए अब जब यह गीच आएगा मसाला तब ढूँमें इसमें चिकन डालेंगे फ्रेंड म! इस मसाला बहुत बड़िया बना अ Crisis! इसमें नहीं मैं और आप चिकन में बहुत बड़िया टेस्ट आएगा क्योंकि जो खड़ी मसाले डाली है न मो जब इसमें ग्रेवी डालेंगे है तो तो उसकी जो खुश्बू बहुत ही बड़ी आएगे अब फ्रेंट्स मैंनी निट कियो है चिकन को आदा गंटा हो गया अब मैं इसमें डाल दूँगे इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्रेंट्स दो से तीन मिट फुल आच पर इसे भूनेंगे कुकर में बिना रहे हैं तो इसकी हम एक विसल लगावाएंगे जिससे ये परपेर होजेगा अगर आप जल्दी में हो अगर आप इसकी विसल नहीं लगवाना चाते तो ये साथ से आट मिट में ड्रेडी हो जाएगा तो मिट में अच्छे से बूलेंगे फ्रेंट्स आप इसमें धनिय के डंडल होते हैं वह भी चॉप करकर इसमें डाल सकते हो अब हम इसे भूनेंगे थोड़ा सा 2-3 मिंट के लिए और फ्रेंट्स इसमें मैंने एक नेमू अच्छे से उसका जूस निकाल लिया है और जीरा पाउडर जो मैंने आपको बताया वह और चिकन मसाला धेर चमच और तीनों चीजों को आप मेस में डालूंगे देखे कितना बढ़िया बन गया है अगर फ्रेंट्स आप इसे इसमें ग्रेवी नहीं डालना चाहते तो इसी तरह से ही पका सकते हो जैसे कि आप लक्षेतार प्राउठी के साथ खाल रहे हो जाँ चपाती जो भी इस तरह आपको पसांद है तो उसके लिए इस तरह से सूखी सबजी भी अच्छी लगती है लेकिन मैं राइस के साथ मैना रही हो तो इसमें मैं थोड़ी से ग्रेवी डाल लागा तो इसली पानी डाले हैं पानी आप जो भी डालो वो गरम ही डालें इससे चिकन बहुती बढ़िया बनता है, फुरा उबधववा पानी ही डाले, इसमें ठंडा पानी ना डाले, अब फ्रेंट्स इसमें मैंने डाला है जीरा पाउडर जो हम बनाया था हमने, और साथ में डालेंगे हम इसमें चिकन मसाला, यह M.D.H. का है, आप जो मर्ची यू और डालेंगे हरी लंबी गटी हुई मिर्चे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, और एक विश्ण तक इसे पकाएंगे, इसे टॉटली में बनाते बस मैंने टाइम ही लगा है, बाकी टाइम कम लेगा है, और चिकन अच्छे से चल्दी से परपेर भी हो गया, अब फ्रेंट्स हम टेस्ट करेंगे, अगर हमें कुछ कम लगा नामाग मिर्ची कुछ भी तो हम इसमें एड करतेंगे, फिलहाल मेरा परफेक्टर आप एक बार टेस्ट करके चेक कर लेए, अब फ्रेंट्स हम इसे एक सेटी लगवाई है, आप देखें, चिकन हमारा बहु प्रेंट्स हम इसे बहुत ही तेस्टी और डिलिशस बना है, आप इसमें आई होप आप इसे घर में जो ट्राइ करोगे, राइस को साथ तो यह बहुत हम टेस्ट लगते है, ग्रेवी जो होती है ना बहुत ही बढ़ी बनी है, जो इसमें मसाले डाले थे, उसका जो खुश् जी मेरे चैनल को ताकि मैं आपके लिए हेल्थी हेल्थी रेसिपी लेकर आती रहूं, इजी टूप कोक रेसिपीज, हेल्थी खाये, हेल्थी रहिए, थेंक्यू पर वाचिंग